Hello friends, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं some most important vocabulary related to the place where the some things और the animals are kept, grown, um, stored and so on. तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम सीखते हैं आज की द मोस्ट इंपॉर्टेंट वोकेबलरीज। और ये सारी वोकेबलरीज जो हैं ये आपके Tgt Pgt exams में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी एंड बिलीव मी इससे बाहर और कुछ भी नहीं आता। चलिए आइए आते हैं अपने पहले सेंटेंस पर। Now the first sentence is motor cars are kept in a, motor cars रखे जाते हैं कहाँ पर? In a garage, G A R A G E, garage, right. Now the second one is weapons are kept in, weapons यानी कि औजार या हथियार, हथियार रखे जाते हैं कहाँ पर? Arsenal, A R S E N A L, arsenal, arsenal यानी कि वेपन्स। अब इसको लर्न करने की ट्रिक भी बहुत ज़्यादा इजी है। आप ऐसे याद कर लेना कि जो कर्नल हैं वो अपना सारा वेपन, जो कर्नल होते हैं आर्मी के जो कर्नल होते हैं वो अपने सारे वेपन्स को कहाँ रखते हैं? आर्सेनल में। तो आर्सेनल में कर्नल्स अपना सामान रखते हैं। तो कर्नल और आर्सेनल को आप अटैच करके लर्न करोगे तो बहुत ही ईजिली इनको लर्न कर लोगे। Now the next thing, goods are made in, goods यानी सामान, राइट। तो सामान कहाँ बनते हैं? In a factory, F A C T O R Y, factory. Factory में क्या बनते हैं? सामान बनते हैं। Now the next, bread is made in a bakery. तो ब्रेड कहाँ बनती है? Bread is made in a bakery, right. Now the next word, aeroplanes are kept in. Aeroplanes कहाँ रखे जाते हैं? हवाई जहाज। तो हवाई जहाज जहाँ रखे जाते हैं उन्हें हम बोलते हैं एरोड्रोम। इन्हें लर्न करना ही बहुत ईजी है क्योंकि ये एरोप्लेन है और उसी से आप लर्न कर लोगे एरोड्रोम। तो इस प्रकार से इनको बहुत ही ईजिली आप, अ, लर्न भी कर लोगे और साथ ही साथ exam में आई होप कि इनका आंसर भी आप दे पाओगे। चलो अब आते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड पर। Next sentence is birds and animals are kept in a, यानी कि बर्ड्स और एनिमल्स कहाँ रखे जाते हैं? इन अ जू। बहुत ही ईजी है, बचपन में छोटे क्लासेस में हमने इसको पढ़ा भी है। नाउ इसको देखते हैं। Films are made in a, films कहाँ बनते हैं? जो मूवीज हम देखते हैं, made in a studio, S T U D I O. Spelling भी लर्न करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये, अ, स्पॉटिंग एरर में कभी-कभी ये क्वेश्चंस पूछ देते हैं, स्टूडियो की स्पेलिंग क्या होगी। Now bees are kept in an, bees यानी मधुमक्खियाँ, मधुमक्खियाँ कहाँ रखी जाती हैं? They are kept in a apiary, A P I A R Y, apiary, right. So apiary में जो होती हैं वो बीज जो हैं वो रखी जाती है, मधुमक्खियाँ। Next, fishes are kept in an, fishes कहाँ रखी जाती हैं? They are kept in an aquarium, A Q U A R I U M, aquarium, right. Now the next questions, Birds are kept in a, जो चिड़िया है, जो पक्षी होते हैं, वो कहाँ रखे जाते हैं? In a cage, C A G E, cage यानी पिंजड़े, पिंजड़े में रखे जाते हैं। Next, wine is made in a, बहुत बार ये एग्जाम्स में पूछा गया, बहुत ही मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है, इसलिए इसको जरूर लर्न करें। Wine is made in a brewery, B R E W E R Y, brewery. So brewery में जो होते हैं वो वाइन रखे जाते हैं। अभी ये देखिए भाई, इसको कैसे लर्न करो भाई, वाइन पीना सबके बस की बात नहीं है, बड़े ही ब्रेव होते हैं वो लोग जो वाइन पीते हैं। अच्छा, वाइन पीते हैं बड़े ही ब्रेव होते हैं, क्योंकि ब्रेव क्यों होते हैं? क्योंकि वे वाइन कहाँ से लेकर के आते हैं? ब्रेवरी से, यानी कि जहाँ पर वाइन बनती है, B R E W E R Y, brewery. So brewery से आप ब्रेव से याद कर लेना कि भाई बहादुर लोग ही, ब्रेव लोग ही वाइन पी पाएंगे, सब लोग तो वाइन नहीं पी पाएंगे, है ना, इतना आसान नहीं है वाइन पीना। तो इसलिए आप उसको वैसे लर्न कर लेना कि वाइन बनती कहाँ है, ब्रेवरी में बनती है, और ब्रेवरी में बड़े ही ब्रेव, मतलब अपनी ब्रेवरी दिखा करके वो गया और वाइन खरीद लिया। चलो अभी नेक्स्ट देखते हैं, साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स आर डन. अभी साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स कहाँ होते हैं? Scientific experiments are done in a laboratory, L A B O R A T O R Y. इसकी स्पेलिंग जरूर लर्न करें, वो भी बिल्कुल correct. Laboratory, L A B lab, O R और A tree, A T O R Y, laboratory, right. चलिए अब ये देखिए, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया और बच्चे बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं इस क्वेश्चन का आंसर देने में। कुकिंग यूटेंसिल्स आर वॉश्ड, यानी जो खाने पीने के जो बर्तन होते हैं वो कहाँ धुले जाते हैं? So they are washed in a scullery, S C U double L E R Y, scullery. So scullery का मतलब होता है एक ऐसा बेसिन जिसमें बर्तन धुले जाते हैं। तो खाना पीने जो आप कुकिंग हम करते हैं, जो कुकिंग वाले जो यूटेंसिल्स यानी जो बर्तन होते हैं वो जिस बेसिन में धुले जाते हैं उन्हें हम बोलते हैं स्कलरी। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे आप जरूर लर्न करिएगा, S C U double L E R Y. Now next question बहुत ही इजी है बट बड़ा घुमा फिरा के पूछ लेता है और इसलिए बच्चे कुछ गलतियां कर जाते हैं एग्जाम में। Curious are kept in a, curious यानी, अ, जो थोड़ी सी आपके उत्साह को बढ़ाए, कुछ अजीब हो, कुछ अपने आप में वो यूनिक हो, ऐसी चीज़ों को कहाँ रखते हैं याद रखने के लिए? In a museum, M U S E U M, museum. यहाँ तक कि कभी-कभी एग्जाम्स में दे देता है कि, अ, हिस्टोरिकल थिंग्स आर केप्ट, कुछ ऐतिहासिक चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें शायद, अ, प्रेजेंट टाइम में दोबारा देखने को ना मिल पाए इन फ्यूचर, तो उन्हें सेव करके रख दिया जाता है, तो उसके लिए भी हम म्यूजियम वर्ड का ही यूज़ करते हैं। तो ये दोनों ही याद कर लीजिएगा, क्यूरियस और साथ ही साथ कुछ हिस्टोरिकल जो थिंग्स होती हैं। Now next word, Luggage in a railway station, यानी रेलवे स्टेशन पर जो लगेज होती है, जो सामान होती है, इज केप्ट इन अ, उन्हें कहाँ रखा जाता है? So they are kept in a cloak room, C L O A C K, cloak room. ठीक है, इसको याद कर लेना आप, क्लॉक रूम जी। सो क्लॉक रूम में ही लगेज रखे जाते हैं जो रेलवे स्टेशन पर होते हैं। Next, leather is made in a, बहुत ही important question, the most important question, इसे भी जरूर लर्न करें, बहुत बार exam में पूछा गया है ये question. Leather is made in a tannery, T A N N E R Y, tannery. So tannery में क्या होता है? लेदर बनता है, इसको लर्न कर लें। टैनरी में लेदर बनाया जाता है, मैं फिर से दिखा दे रही हूँ आपको। T A N N E R Y, tannery मतलब होता है वो प्लेस जहाँ पर लेदर बनते हैं। Next question, coins are made in, देखिए ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हर बार ये फिलहाल मैं आपको जितने भी क्वेश्चंस बता रही हूँ वो सारे वही क्वेश्चंस हैं जो अब तक के हर यूपी के Tgt pgt exams में पूछे गए हैं कई बार। Coins are made in a mint, M I N T, mint जी। तो मिंट हम उस जगह को कहते हैं जहां पर सिक्के बनाए जाते हैं। Next, clothes are kept in, यानी कि कपड़े कहाँ रखे जाते हैं? Clothes are kept in, and your answer is wardrobe, W A R D R O B E, wardrobe. ठीक है, कई बच्चे अलमीरा होता है, अलमीरा को लगा के चले आते हैं, बट आपको बता दूं कि अगर ऑप्शन में आपके वार्डरोब लिखा हुआ है सो प्लीज आप वार्डरोब पर ही टिक लगाएं। Next question, ships are made in a, the most important question, इसको भी ध्यान रखें आप। शिप्स यानी जो, जो जहाज होती है, पानी वाली जहाज है, वो कहाँ बनती हैं? So they are made in a dockyard, D O C K Y A R D, dockyard. Dockyard में शिप्स बनते हैं, इसे आप जरूर लर्न कर लें। डॉकयार्ड में ही शिप्स बनते हैं, राइट। चलिए next question, exercise is performed. Exercise कहाँ की जाती है? तो वो जगह जहाँ पर लोग एक्सरसाइज करने जाते हैं बॉडी फिट रखने के लिए, उस जगह को हम बोलते हैं gymnasium, G Y M N A S I U M, gymnasium. तो जिम्नेजियम का मतलब होता है वो स्थान जहाँ पर हम एक्सरसाइज करने जाते हैं, राइट। चलिए अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। एथलेटिक कॉम्पिटिशन्स आर हेल्ड, यानी वो जगह जहाँ पर एथलेटिक कॉम्पिटिशन्स होते हैं ना, ठीक है। तो एथलेटिक कॉम्पिटिशन्स जो होते हैं, game like hockey, kho kho, kabaddi वगैरह वगैरह, ऐसे कॉम्पिटिशन्स जिस जगह पर होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? Stadium, S T A D I U, है ना। बहुत कॉमन वर्ड, बहुत ही कॉमन वर्ड होता है, बट क्योंकि होता है क्या, एट अ मोमेंट हमें नहीं समझ में आता, हमें लगता है अच्छा यहाँ सिर्फ एथलेटिक कॉम्पिटिशन्स लिखा है तो कहीं कुछ और वर्ड तो नहीं होगा, कोई और वर्ड नहीं होता, बस आपको कंफ्यूज करने के लिए कुछ ऐसे ही क्वेश्चंस बनाए जाते हैं आ, आपके वोकैब को और साथ ही साथ आपके नॉलेज को भी चेक करने के लिए कि आपने अच्छे से पढ़ाई की है या नहीं। तो स्टेडियम लर्न करिएगा। चलिए आते हैं कुछ और न्यू वर्ड पर। Now the next sentence is clothes are washed. कपड़े धुले जाते हैं। कहाँ धुलवाए जाते हैं? In a laundry, L A U N D R Y, laundry. ठीक है, तो लॉन्ड्री इसके लिए आप वर्ड यूज करेंगे। Next, grains are stored. The most important questions, grains are stored. अनाजों को कहाँ स्टोर किया जाता है? In a granary, G R A N A R Y, granary में हम ग्रेन्स को स्टोर करते हैं। Next question, the most important question, dead bodies are buried. ध्यान रहे बच्चों, क्वेश्चंस पर आपको ध्यान देने की जरूरत है। डेड बॉडीज आर बरीड यानी कि डेड बॉडीज को जहां दफनाया जाता है उस जगह को हम बोलते हैं cemetery, C E M E T R Y, cemetery. Cemetery means होता है वो स्थान जहां पर डेड बॉडीज बरीड किए जाते हैं। और इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, चलिए मैं आपको पहले वो दिखाती हूँ, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। ये मेरा क्वेश्चन है, डेड बॉडीज आर क्रिमिटेड। अब देखो दोनों में बहुत अंतर है। जब यहाँ बात हो रही है डेड बॉडीज आर क्रिमिटेड, तो क्रिमिटेड का मतलब हो रहा है दाह संस्कार, ठीक है। यहाँ पर था कि डेड बॉडीज को दफनाया जा रहा है और यहाँ पर क्वेश्चन बन रहा है कि डेड बॉडीज का दाह संस्कार किया जा रहा है। तो जब डेड बॉडीज का दाह संस्कार किया जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं इंग्लिश में? Crematorium, C R E M A T O R I U M, crematorium. तो प्लीज़ आप इन दोनों में डिफरेंस को समझिएगा और उसके अकॉर्डिंग ही आंसर दीजिएगा, नहीं तो exam में गलत हो जाएगा। Now come to the next question, birds are kept in. पक्षियां जिस स्थान पर रखी जाती हैं उन्हें हम बोलते हैं aviary, A V I A R Y, aviary. तो एवियरी क्या होता है? जिन स्थानों पर सिर्फ चिड़िया रहती हैं, जी, एक ऐसा मतलब जिसको हम चिड़ियाघर ही बोल सकते हैं, जहाँ पर सिर्फ पक्षी रहते हैं, तो उस होम को हम बोलते हैं एवियरी, राइट। चलो अभी नेक्स्ट देखते हैं। Guns are kept in armoury, A R M O U R Y, armoury. तो जो एक ऐसा स्थान जहाँ पे सिर्फ गन्स रखे जाएं, बंदूक रखे जाएं, उन्हें हम बोलते हैं आर्मरी, राइट। मैं एक बार फिर से बता दूं कि यहाँ आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जो मेरा पहला क्वेश्चन था वो था कि वेपन्स आर केप्ट इन, औजार, मतलब यहाँ पर हर प्रकार के औजार, तो जो औजार जहाँ रखे जाते हैं उसे हम बोलते हैं आर्सेनल, राइट। बट ये मेरा क्वेश्चन क्या था, this question was Guns are kept in, बंदूकें, सिर्फ बंदूक की बात हो रही है कि बंदूक कहाँ रखी जाती है, तब वहाँ पर आप जो वर्ड याद करेंगे that will be armoury, A R M O U R Y. तो इसमें आप कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होइएगा, एग्जाम में सही आंसर दे के आएगा। ये क्वेश्चन हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। अब यहाँ to the next question, fruit trees are grown. Fruit trees या, यानी कि एक ऐसा बगीचा हम जिसको बोल सकते हैं जहाँ पर सिर्फ फलों के पेड़ हो, जी सिर्फ फल वाले पेड़ हो, तो वैसे हम बगीचे को क्या बोलते हैं? Orchard, O R C H A R D, orchard. So orchard में सिर्फ और सिर्फ वैसे पेड़ होते हैं जिनमें फल निकलते हैं, इस चीज़ को याद रखिएगा। नेक्स्ट, गुड्स आर केप्ट, सामान, सामान रखे कहाँ जाते हैं? So they are kept in a depot. इसको भी याद करना बहुत ज़रूरी है। सामान बनाए जाते हैं in a factory but goods are kept in a depot, D E P O T. इसलिए आप इसको बहुत अच्छे से समझिएगा स्टूडेंट्स, इसको लर्न करिएगा एंड बिलीव मी ये सारे क्वेश्चंस आने ही आने हैं हर एग्जाम्स में। नेक्स्ट, ग्रेप्स आर ग्रोन. अब ये देखिए जो अंगूर जो होती है ना, अंगूर की जो आ, लताएँ जो होती हैं, जो जो जहाँ पर एक साथ अंगूर की पैदावार होती है, उन्हें हम बोलते हैं विनयार्ड। जिस विनयार्ड जनरली मैंने देखा है कि लोग इसको प्रोनाउंस कर देते हैं वाइन यार्ड, तो मैं आपको बता दूं कि wine yard is not the correct answer. The correct pronunciation is vineyard, vineyard, right? जब V I N E Y A R D, vineyard. Now this is the most important question. बहुत ज़्यादा इसमें गलतियां हो जाती हैं स्टूडेंट्स से एग्जाम्स में। वाटर इज स्टोर्ड, मतलब वो जगह जहाँ पे वाटर स्टोर किया जाए, लाइक जैसे कोई झील वील बना दी जाए या फिर कोई टैंक बना दिया जाए कि एक मतलब एक छोटे से शहर या पर्टिकुलर एरिया में पानी की सप्लाई होती रहे, तो वो जगह जहाँ पर वाटर सेव किए जाते हैं, स्टोर किए जाते हैं, उन्हें हम बोलते हैं reservoir. R E S E R V O I R, reservoir, ठीक है, रिजर्वायर इसको हम बोलते हैं रिजर्वायर। आप एक दो बार प्रोनाउंस करोगे आप सीख जाओगे, रिजर्वायर। चलो next question, ships are loaded या फिर अनलोडेड। अब ये देखिए जो शिप्स सामान से भरे हुए हैं, अब उनके सामान को या तो अनलोड किया जाता है या तो उनके ऊपर सामान लोड किया जाता है। तो जब शिप्स लोडेड होते हैं चाहे अनलोडेड होते हैं तो उन्हें हम क्या बोलते हैं इंग्लिश में? Quay, Q U A Y. The most important question, please इन्हें जिन्हें मैं बता रही हूँ उन्हें आप लर्न करें। क्वे, शिप्स आर लोडेड और अनलोडेड, उसे हम क्या बोलेंगे इंग्लिश में? Quay, Q U A Y, quay. Now the most common but asked in exams. Medicines are kept, medicines जो दवाइयाँ हैं वो कहाँ रखी जाती हैं या कहाँ मिलती हैं? सो, ये हमें कहाँ मिलती है? They are found in dispensary, D I S P E N S A R Y, dispensary, right.
And the next question is sick people are kept in. बीमार लोग कहाँ रखे जाते हैं? सो सिक पीपल जो होते हैं वो कहाँ रखे जाते हैं इलाज के लिए? In a hospital, H O S P I T L hospital. तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप कि आपको मेरी ये वीडियोस पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, शेयर करें। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आने वाले हर अपकमिंग वीडियोस की आपको जानकारी मिलती रहे। इसलिए बेल आइकन दबाना भी नहीं भूलिएगा। Thank you for being connected with me.